Hello my dear students, welcome to study coach. आज हम करने वाले हैं बच्चों Let us practise 4.6। सो बच्चों, अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। एंड पुराने वीडियोस अगर देखना है ऊपर आई बटन पे दिया गया है बच्चों, अदरवाइज नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तुम्हें देखने को मिल जाएगा। सो, अभी तक हम चैप्टर 4 का लेटेस्ट प्रैक्टिस 4.5 तक हम कंप्लीट कर चुके हैं। पुराना वीडियोस अगर देखना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है एंड ऊपर आई बटन पे भी है। सो, कहीं पर भी क्लिक करके देख सकते हो। एंड चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लो बच्चों। सो, जैसे कि हम लोग हमेशा हर एक क्लास में एक स्टूडेंट्स रेस्पॉन्स रखते हैं कि जो हम होमवर्क देते हैं कि देखते हैं कि कौन सा बच्चा बहुत तेजी से रिस्पॉन्स दिए हैं। तो जो लास्ट क्लास जो हम डिस्कस किए थे लेटेस्ट प्रैक्टिस 4.5 में, जो मैं वहां पर होमवर्क दिया था, खुशी गुरबानी आईडी से हमें सबसे पहले हमें आंसर देखने को मिला है। ओके डियर स्टूडेंट्स, सो जो होमवर्क दिया जाता है तुम भी फटाफट कमेंट करो जिससे हमें पता चले हाँ तुम होमवर्क कर रहे हो एंड तुम्हें समझ में आ रहा है कंसेप्ट। ओके बच्चों, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं 4.6। उससे पहले एक नॉर्मल सा मुझे Multiplication देना है तुम्हें होमवर्क। ओके, नॉर्मल सा होमवर्क है, ओके छोटा सा होमवर्क कि 91 इंटू 1 करने से कितना एंड 47 इंटू 9 करने से कितना, ये दोनों का मुझे ये होमवर्क का आंसर मुझे अभी कमेंट सेक्शन में करके बताओ कि 91 इंटू 1 करने से कितना होगा, 47 इंटू 9 करने से कितना होगा। और एक दे दे रहा हूं, तीन क्वेश्चन बन जाएगा। 91 इंटू 0 करने से कितना आएगा बच्चों, मुझे ये भी बताओगे। तो मुझे ओवरऑल तीन क्वेश्चन का ये आंसर मुझे पहले होमवर्क है तुम्हारा, मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर बताओगे। देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि स्टूडेंट्स रिस्पॉन्स में कौन कौन सा बच्चों का सबसे पहले यहां पर आंसर हमें देखने को मिला था। तो मुझे देख के भी बहुत अच्छा लगता है बच्चों कि तुम्हारे लिए इतना एफर्ट मैं डाल रहा हूं एंड तुम समझ रहे हो टॉपिक्स को, इजीली समझ रहे हो एंड मुझे उसका रिप्लाई भी दे रहे हो बच्चों। सो, देखो आज हम करने वाले लेटेस्ट प्रैक्टिस 4.6 एंड 4.7। तो आज का क्लास थोड़ा लंबा हो सकता है एंड बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। ओके, आई आई थिंक बहुत ही मजा आने वाला है बिकॉज आज हम दो लेटेस्ट प्रैक्टिस करने वाले हैं, दैट इज 4.6 एंड 4.7। तो आराम से बैठो एंड बहुत ही इजी है, देखोगे एक एक, क्योंकि लास्ट क्लास में बताया था कि कैसे 2 सेकंड में एक एक Multiplication को कंप्लीट करना है। तो आज भी देखो वही प्रोसेस में हम करते हुए जाएंगे बहुत ही इजी तरीके से।
सो नंबर वन क्या बोला गया है कि see number one two one three seven हमें मल्टीप्लाई करने पता है किसके साथ, ट्वेंटी के साथ। तो हमेशा जब इस तरह का क्वेश्चन आएगा बच्चों कि जीरो अगर है तो जीरो को छोड़ के मल्टीप्लाई कर दो, जिससे तुम्हें मल्टीप्लाई करने में इजी होगा बच्चों, ठीक है। सो, अगर ये हमारा क्या है टू वन थ्री सेवन है, सो यहां पर मैं लिख दूंगा two one three seven into two. Okay, so यहां पर इंटू टू करने से टू सेवन जा कितना फोर्टीन, थ्री टू जा कितना six plus one seven, okay seven, two one जा टू, टू टू जा फोर। तो इतना जो आंसर निकलने के बाद टू के बाद कितना जीरो था, एक जीरो था, तो एक जीरो हम यहाँ पर और एक्स्ट्रा ऐड कर देंगे आंसर में, फोर टू सेवन फोर जीरो। ये है हमारा शॉर्टकट ट्रिक्स जो कि बुक में भी दिया है। ओके बच्चों, ऐसे नहीं कि ये कोई दूसरा कोई मेथड है जिससे हम कैसे कर पाएंगे, क्या हम इसे होमवर्क कॉपी में अपना लिख पाएंगे, आराम से लिख पाओगे। बुक में यही प्रोसेस बताया गया है कि कैसे इजी तरीके से कर पाओगे। ओके, धीरे धीरे एक स्टेप ऊपर आ रहे हो बच्चों, तो ये बुक में यही पैटर्न दिया है कि कैसे इजी वे में कर पाओगे Maths को। जब भी जीरो रहेगा, जीरो छोड़ के मल्टीप्लाई करो, जितना जीरोस रहेगा उसे काउंट करके हम लास्ट में डाल देंगे। So this is our answer my dear students. Next number two, number two क्या बताया गया है ना, eighty into one one two, okay see one one, okay one one two one nine. So eighty का जीरो को छोड़ देते हैं, बाकी सब मल्टीप्लाई कर देंगे। One one two one nine into eight, eight nine जा सेवेंटी टू, यहां पर टू कैरी, एट वन जा एट, नाइन टेन एंड फिफ्टीन, यहां पर आ गया फिफ्टीन, एट टू जा सिक्सटीन, वन सेवनटीन, एट वन जा एट वन नाइन, एट वन जा एट। नेक्स्ट, तो ये हो गया हम लोगों का Multiplication. एट के बाद कितना जीरो था, एक जीरो था, तो इसलिए जो आंसर रहेगा, आंसर के पीछे हम डाल देंगे एक जीरो। आंसर के पीछे हम क्या डाल देंगे, एक जीरो डाल देंगे। Eight nine seven five two and zero, ये है हमारा आंसर। कोई पूछेगा तो इसी तरह से बताना कि जीरोस जो है वो इजीली मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हमें इजी वे में करने के लिए, टाइम सेविंग करने के लिए हम यही मेथड में कर रहे हैं एंड बुक में भी यही मेथड में दिया गया है। ओके डियर स्टूडेंट्स, अदरवाइज तुम यहाँ पर जीरो लेके भी करोगे तो कुछ नहीं, जीरो फिर से लिखोगे, एडिंग करोगे तो वही सेम चीज और थोड़ा बड़ा हो जाएगा। तो जीरो रहने से जीरो लास्ट में एक ऐड करना, बस सिंपली ऐड कर देना है। ओके, इतना ही सिंपल है ये वाला। नेक्स्ट नंबर थ्री, Two one two three into four hundred. तो अभी क्या करेंगे, वही same method, two one two three into four, four three जा ट्वेल्व, फोर टू जा एट वन नाइन, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट। एंड यहाँ पर कितना जीरोस था, दो जीरो था, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, दो जीरोस डाल देंगे। क्या करेंगे, आंसर लिखेंगे eight four nine two and last में क्या करेंगे, दो जीरोस डाल देंगे। Okay, I hope you got it dear student, समझ में आ रहा है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। This is the answer. Next number four, one five double zero into one six eight. तो अभी तुम्हारा डाउट रहेगा ये वाला कैसे करेंगे, सेम जीरोस को छोड़ के फिफ्टीन के साथ मल्टीप्लाई करो। ओके, जितना जो आंसर आएगा वो लास्ट में उसका दो जीरोस हम और एक्स्ट्रा ऐड कर देंगे। So one sixty eight into fifteen, so five eight जा कितना, फाइव एट जा फोर्टी फाइव, फाइव एट जा forty five. Is it correct? गलत है। फाइव एट जा कितना, फोर्टी। कमेंट सेक्शन में बताओ। हाँ हाँ बस बता दे रहे हो। फाइव एट जा फोर्टी, फाइव सिक्स जा कितना होगा, फाइव सिक्स जा थर्टी एंड प्लस फोर करने से कितना होगा, थर्टी फोर। फाइव वन जा फाइव, सिक्स सेवन एट, तो यहाँ पर हम लोग का एट हंड्रेड फोर्टी आ गया। इसके नीचे कुछ नहीं लिख सकते, ये हम लोग का रूल है। नेक्स्ट वन एट जा एट, वन सिक्स जा सिक्स, वन वन जा वन, हम इसे कर देंगे ऐड। जीरो एट प्लस फोर कितना, ट्वेल्व, सो कैरी वन, यहाँ पर लिख देंगे two, eight plus one nine, nine plus six कितना हो जाएगा बताओ, फिफ्टीन। यस गुड, वन एंड ये टू, टू फाइव टू जीरो आया हम लोगों का आंसर, क्योंकि हम लोगों का ये वाला क्या हो जाएगा लास्ट में और कितना दो जीरो जोड़ना है, तो इसका आंसर हम नीचे जगह नहीं है, मैं ये साइड में लिख दे रहा हूं कि ये टू फाइव टू जीरो आया एंड दो जीरो जो यहां पर था वो दो जीरो यहां पर हम और ऐड कर देंगे। So this is the answer, two five two triple zero is the answer my dear students. I hope you got it. समझ में आ रहा है बच्चों? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नंबर फाइव क्या बताया गया है, number five, three two eight into three thousand. Three two eight into three करने से क्या हो जाएगा ना, three hundred twenty eight into three, multiply कर दो, थ्री एट जा कितना ट्वेंटी फोर, ओके थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री टू जा six and seven eight, three three जा नाइन, तो इतना आ गया हमारा आंसर। नेक्स्ट, तो आंसर आने के बाद हमें क्या करना है ना, यहाँ पर कितना जीरोस था, थ्री जीरोस था, तो तीन जीरो का हमें और ऐड करना है, तो nine hundred eighty four एटी फोर एंड कितना जीरोस था यहाँ पर? तीन जीरो, एक दो तीन। This is the answer nine eight four triple zero. देखो कितना इजी तरीके से कर रहे हैं एंड कितना हम लोग टाइम सेव कर रहे हैं। एंड अगर यही थ्री थाउजेंड के साथ करते तो कितना लंबा होता, लेंदी होता एंड कितना ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग भी होता। ओके बच्चों, तो इसी तरह से ये वाला ट्रिक्स के साथ हमें करना है एंड कॉपी में भी इसी मेथड में लिख पाओगे। बस पूछने से ये मेथड बताना है तुम्हें कि ये हम नॉर्मल मल्टीप्लाई किए, इसके पीछे तीन जीरोस था इसलिए यहाँ पर तीन जीरोस डाले, because ये हम लोगों का रूल बुक में, हम लोग का बुक में ये मेथड दिया हुआ है। ओके डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नंबर सिक्स क्या बताया गया है? Four thousand into two hundred sixteen. So two hundred sixteen को मल्टीप्लाई कर दो किसके साथ? फोर के साथ। फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, फोर वन जा फोर एंड कैरी था यहाँ पर टू, यहाँ पर हो गया सिक्स, फोर टू जा एट। तो ये हम लोगों का कितना हो गया? Eight hundred sixty four. So eight hundred sixty four कितना जीरोस था यहाँ पर? तीन जीरोस, तो एक दो तीन। This is the answer. I hope you got it dear student, समझ में आ रहा है? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट नंबर सेवन। तो देखो eleven into four thousand, eleven into four, इसे और मल्टीप्लाई करना है क्या बच्चों बताओ तो? इलेवन इंटू फोर कितना होता है? इलेवन फोर जा फोर्टी फोर। सो यहां पर मैं लिख दिया फोर्टी फोर, कितना जीरो था? तीन जीरो, वन टू थ्री, मैं डाल दिया यहां पर तीन जीरो भी यहां पर मैं डाल दिया। ओके, तो this is the answer. Next number eight, five thousand into sixteen. So इसे मल्टीप्लाई कर दो, सिक्सटीन इंटू फाइव करने से कितना होगा? थर्टी का थ्री यहां पर जीरो कैरी, फाइव वन जा फाइव, सिक्स सेवन एट, एटी आया। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा बच्चों ना, ये एटी हम लिख दिए एंड यहाँ पर कितना जीरोस था फाइव थाउजेंड में, और तीन जीरोस था, तो ये तीन जीरो और हम ऐड कर देंगे तो आंसर हो गया eighty thousand. Okay, next number nine क्या बताया गया है? One one seven into five thousand. One one seven into five कर देंगे, one one seven into five, five seven जा थर्टी फाइव, फाइव वन जा five, six seven eight, five one जा फाइव। एंड अभी हम क्या कर देंगे ना, इसका आंसर लिख देंगे। यहाँ पर कितना जीरोस था? तीन जीरोस था। सो five eight five one two three, तीन जीरोस हम डाल दिए। Okay dear students, next आगे बढ़ते हैं। नंबर टेन क्या बताया गया है? Twelve and one two three four, one two three four into three करने बोला है। तो हमें नॉर्मल है ट्वेल्व इंटू थ्री तो हमें पता है। ट्वेल्व थ्री जा कितना? Thirty six. सो थर्टी सिक्स का थर्टी सिक्स लिख दिया, कितना जीरो है? चार, one two three four. This is the answer my dear students. Got it? Next number eleven, three thousand और thirty thousand, thirty thousand into two बोला गया है। सो थ्री टू जा कितना? सिक्स, एंड यहां पर कितना जीरो है? चार zero, one two three four. So this is the sixty thousand is the answer my dear students. I hope you got it dear students. फिर भी अगर कहीं पर कुछ भी डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि क्या डाउट है, तो मैं उसे रिजॉल्व करने का पूरा पूरा कोशिश करूंगा बच्चों। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, इलेवन, नेक्स्ट ट्वेल्व। ट्वेल्व क्या बताया गया है? Three four one two three four into two, three four चार zero into two, thirty four into two कर देंगे। टू फोर जा एट, थ्री टू जा six, so this is sixty eight, six eight and यहां पर कितना जीरो था? चार zero, one two three four. This is the answer. तो ये वाला सिंपल ट्रिक मेथड है, ये ट्रिक मेथड में हमें सॉल्व करते हुए जाना है बच्चों। एंड ये वाला अपने कॉपी में भी लिख सकते हो, बस बात इतना है कि कोई पूछेगा तो इस मेथड में थोड़ा सा बोल देना है कि कैसे हुआ, वरना सोचेंगे कि कहां से कॉपी करके लिख दे, तुम्हें कुछ भी नहीं पता है। तो इस वजह से थोड़ा सा समझ के लिख लेना हमेशा। Okay, next. So dear students, जैसे कि तुम्हें पता है कि स्टैंडर्ड फोर का जो क्लासेस का जो वीडियोस है वो मंडे, ट्यूसडे एंड वेडनेसडे को पोस्ट किया जाता है। एंड कितना बजे वो भी तुम्हें पता है कब किया जाता है। यस, शाम के सात बजे किया जाता है अपलोड। कितना बजे किया जाता है? शाम के सात बजे अपलोड किया जाता है। सो, अपने दोस्तों को वीडियो शेयर करो एंड जितना से जितना हो सके सब्सक्राइब करो, नो, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखो, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा तुम तक वीडियो पहुंच जाएगा एंड तुम इजीली अपना होमवर्क कर पाओगे बच्चों। Okay dear students, so next let us practise 4.7, ये हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करते हैं। सो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ।